हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो दे यूट्यूब चैनल ऑप बिश्ट अकैडमी और लोगडाउन के इन दिनों में हमारी फिजिक्स क्लास 9 के वीडियो लेक्चर सीरीज चल रही है और आज हम लोग मोशन के पार्ट 9 में आ चुके हैं और इस वीडियो लेक्चर में हम लोग किंगे uniform circular motion तो चले शुरू करते हैं मेरा नाम चंदर शेकर भिष्ट तो सबसे पहले तो can you think of an example when an object does not change its magnitude of velocity but only its direction of motion कहने का क्या मतलब है कि velocity का magnitude change नहीं होना चाहिए ऐसा को एक्जामपल बताइए magnitude velocity का मतलब हो गया speed की बात हो रही है object की जो speed है object की जो speed का मतलब उसका magnitude है मान लोग की 2m per second यह change नहीं हो रहा हो लेकिन सिर्फ उसकी क्या change हो रही हो direction तो क्या कोई example ऐसा mind में आ रहा है तो चले देखते हैं इसी चीज़ को समझते हैं हम लोग यह हमारे पास uniform circular motion के terms में अब अगर देखें हम लोग मान लोग की rectangular track है मारे पास और यह rectangular track में A से B गया फिर B से C गया, C से D गया, D से A गया तो हमने कहा दिया जो athlete है वो एक particular constant speed से चल रहा है उसकी speed change नहीं हो रही है और A से B में वो 2m per second की रफतार से दोड़ रहा है इसी तरीके से जब B point पर आया तो उसने अपनी direction को change किया लेकिन speed वही 2m per second बनाए रखा, इसी तरीके से C से D में भी speed वही बनी हुई है, सिर्फ C point पर direction change किया, D point पर direction change किया, इसी तरीके से फिर से A point पर direction change हुआ, तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि A, B, C और D point पर हमारे directions change हुए हैं, इसी तरीके से आप देखिए, अगर हमारे पास यही तो इसमें भी आप देखिएंगे, इस hexagonal track में भी हमारे पास जो object है, वो A से B गया, फिर B से C, C से D, D से E, E से F, तो आप यहाँ पर देखिएंगे कि A point, B point, C point, D point, E and F point, इन सभी points पर इस athlete ने या object ने अपनी speed को maintain रखा हुआ है, लेकिन अपनी जो direction है, वो change हो रहा है, इसी तरीके से आप अगर यहाँ पर इसको एक मान के चलो octagonal shape track देख लें, तो इस case में आपके पास 8 अलग-अलग points आएंगे, जहाँ पर कि object या athlete अपनी direction को change कर रहा है, लेकिन अपनी speed constant बना करके चल रहा है, या दोड़ रहा है, अगर मान लो कि इसी को हम यह turns बार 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 change करते चले जाएं, तो हमारे पास एक complete circle बन जाता है, इस circle के पास infinite number of turns होते हैं, तो हम कह सकते हैं कि circle के case में, अगर कोई object है या athlete है, वो जब revolve करे या चले, तो उसकी जो speed है, वो तो constant बनी हुई है हर एक point पर, लेकिन हर point पर उसकी direction क्या हो रही है, change हो रह रहेगी, तो हम लोग यहाँ पर अगर देखें, तो हम कह सकते हैं किसी भी एक uniform circular motion के लिए, when an object moves in a circular path with uniform speed, uniform speed का अदर magnitude change नहीं हो रहा है, that is known as uniform circular motion, अब अगर आप इस uniform circular motion में velocity निकालना चाहें, तो velocity का formula होता है, displacement upon time, तो अगर हम यहाँ पर देखें, तो हमारे पास यह object ज distance यह displacement travel हो रहा है, that is 2 pi r, तो हमारे पास इस circular path में, जो velocity निकल करके आएगी, वो हो जाएगी 2 pi r upon t, इस formula को आपको याद रखना है, किसी भी circular case में, circular motion में, जो 2 pi r है, वो हमारे पास distance देता है, इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग कुछ NCRT के numericals करते हैं, इस numerical में, हम लोग सबसे पहले देखेंगे, कि एक artificial satellite है, जो की move कर रही है, किसी भी circular orbit में, और उस orbit का जो radius है, वो हमारे पास 42,250 km है, अब हम से यहाँ पे पूछा गिया है, कि इसकी speed क्या होगी, अगर इसका time 24 hours दिया हुआ है, तो हम लोग जानते हैं, कि हमारी जो speed है, वो speed ल की value होती है, 22 upon 7 या 3.14, तो आपको कुछ नहीं करना है, सीधे से आपको इस equation में, जो speed के लिए, velocity के लिए जो formula होता है, 2 pi r upon t, तो आपको यहाँ पर r की जगे पे r की value रख देनी है, इसको meters में change कर लेंगे, 1000 से multiply करके, और time की जगे पर आपको 24 hours पुट कर देना है, और 24 hours को भी आप second में put कर सकते हैं, या आप speed को kilometer per hour में भी निकाल सकते हैं, और यह आपके पास simple answer आ जाएगा, इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं, एक train है, जो कि start कर रही है railway station से, and moving with uniform acceleration, अब देखें, सबसे पहले इन questions को करने का एक तरीका यह होता है, कि जो equation में आपको information दी आप उसको note down कर लीजे, सबसे पहले यहाँ पर क्या दिया हुआ है, start कर रही है railway station से, इसका मतलब है, कि railway station पर रुकी हुई होगी, तो इसका मतलब उसकी initial velocity क्या है, 0, और फिर उसने uniform acceleration से चलना शुरू किया, इसका मतलब उसके पास कुछ acceleration है, कितना है, वही हमको यहाँ प हमको दिया हुए 40 km per r, अब km per r को आप meter per second में आसानी से change कर सकते हैं, 1000 divided by 3600, इसको multiply कर दिंगे किस के साथ, 40 के साथ, तो km per r आपका किस में convert हो जाएगा, meter per second में, तो आसानी से इस प्रशन को भी आप अब solve कर सकते हैं, कैसे, क्योंकि अब आपको पता है, 3 equations of motion आपने पढ V is equals to u plus 80, अगर आप इस equations को देखें, तो आपके पास क्या V दिया हुआ है, बिलकुल दिया हुआ है, आपके पास क्या U दिया हुआ है, बिलकुल 0 दिया हुआ था, आपको पता क्या करना है, A, और फिर time कितना दिया हुआ है आपको 10 minutes, और इस 10 minutes को भी second में convert कर लेंगे, त ये भी known है और time भी known है केवल unknown quantity क्या है ए तो इस equation को use करके हम आसानी से इस question को solve कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं third question what is the nature of the distance time graph for uniform and non uniform motion अब आप से कौन सा graph पूछ रहा है distance time तो आपको मैंने बताया था x-axis में हमेशा क्या represent करेंगे time और y-axis में क्या represent करेंगे हम लो distance या displacement तो अब अगर आप से कहा जाए nature of distance time graph for uniform motion तो आपको मैंने बताया था कोई भी straight line इस तरीके से आप draw कर देंगे तो ये आपको क्या वहाँ पे denote करेगा uniform motion और अगर non uniform motion हो रहा है तो उस case में आपको इस तरी travel of time में unequal distances travel करता है है अगर आपको कोई doubt हो तो आप मेरे पुराने video lectures को देखिए वहाँ से आपको doubt clear हो जाएंगे फिर इस तरीके से आप से पूछा गया है what can you say about the motion of an object if its speed time graph is a straight line speed time अब यहाँ पे आपको लोगों को speed बनाना है और यहाँ पे आपको time बनाना है speed time graph हो गय कह रहा है speed time graph is a straight line now this speed time graph is a straight line it means we have to draw a line that is parallel to the time axis now this line is parallel to the time axis and you can easily infer from this graph that the velocity remains constant यह velocity यहाँ पे constant बनी हुई है समय बदल रहा है time is changing but the velocity is not changing velocity वैसी ही बनी हुई है इस वज़े से यह हमारा कैसा motion कहा जाएगा uniform motion uniform क्यों क्योंकि velocity constant बनी हुई है रुका हुआ नहीं है object है ना अब आप देखिए बस starting from rest moves with a uniform acceleration अब देखिए यहाँ पे कहा से start कर रहा है rest से तो u कितना हो गया zero uniform acceleration एक इतना दिया हुआ है 0.1 meter per second square time कितना दिया हुआ है 2 minute है ना इस 2 minute को आप convert कर लेंगे second में 2 into 60 seconds अब बचा क्या आप से भाई पूछ रहा है speed कितनी पाई speed कितनी acquire करी पहला ही equation देखिए v is equals to u plus 80 सिर्फ एक unknown होना चाहिए देखिए आप से speed acquire मतलब final velocity पूछ रहा है क्या आपको u पता है बिल्कुल पता है क्योंकि rest से move किया तो u 0 हो गया a आपको uniform acceleration बिल्कुल दिया हुआ है आपको time बिल्कुल दिया हुआ है बस इसमें रखेंगे variables को और आपके पास v की value पता चल जाएगी इसी तरीके से अब आपको दूसरा question पूछा इसने distance travel now distance travel के लिए second equation time दिया था बिल्कुल दिया है इस equation में आप इनकी values को put करेंगे तो आपके पास क्या आजाएगा वहाँ पे distance travel I hope कि आपको ये बाते clear हो गए होंगी तो NCRT के ये सारे questions हम लोग धीरे धीरे देखते जाएंगे और next video lecture में हम लोग देखिएंगे कुछ और graphs जो कि आपकी NCRT में है तो आपको इन questions को solve करना है numericals को और मेरे जो Google Drive में आपको बताया था virtual classroom वहाँ पे आपको अपने answers को upload करना है और आप नीचे comment section में भी ये चीजे पूछ सकते हैं तो अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप इसको लाइक करिए मेरे channel को subscribe करिए और अपने दोस्तों के साथ इस channel को share भी करिए क्योंकि ग्यान बाटने से बढ़ता है तो अब हम लोग इनी graphs को और इनी numericals को समझेंगे लेकिन आज नहीं कल तो तब तक के लिए happy quarantine days, happy studies आप लोग पढ़ते रहें, thank you